आप्य हमने देखा आपने एक बड़ा हमला बोला कॉंग्रेस को मांसिकता का प्रतिम्प है कॉंग्रेस ने सालों तक यह यही किया है कॉंग्रेस का यही वू पहले से था इसलिए राजीव गांदी ने कहा था कि एक बड़ा पैड गिरता है तो जमीन महिलती है उसके बाद इतने साल हो गए आयोग बनते गए कमिशन बनते गए एक भी व्यक्ति पर सजाने हुई इतना ही नहीं कमलनात को उन्होंने पंजाब का प्रभारी बना दिया था जब पंजाब में विरोध हुआ सिक दंगों को बात को ले करके तो उसको हटाया और आज उसको मुख्यमंत्री बना दिया तो इसको किसी एक व्यक्ति के विचार मत मानिये ये पूरे कॉंग्रेस की सोच का प्रतिभीम है कॉंग्रेस इसी अहंकार से भरी हुई है देश को कितना नुक्सान हुआ उनकी यही मान सिकता है हुआ तो हुआ देश लूट गया उनकी मान सिकता है हुआ तो हुआ ये कॉंग्रेस के रग रग में भरा पड़ा है और यह हंकारी है जिसने कॉंग्रेस को 44 सीटों पर लाकर के खड़ा कर दिया है और अब जनता उनको इससे भी निचे ले जाएगी मैं गरीबों के घर में बिजली पहुचा रहा हूँ जो उनको ने वादा किया ता नहीं किया मैं पहुचा रहा हूँ उसको चलेंज करते मैंने आयुश्मान भारत योजना के तहर गरीबों को पांच लाक रुपे तक हेल्थ के सेवा के लिए अस्पतार की सेवा के लिए उनक रास्ते पहले के तुलना में डबल बना दिये, डबल स्पीड से बना रहे हैं, उसकी चर्चा करते हैं, हम चाहते थे कि हमने रेलवे को डबल गती से पट्रियां डाल रहे हैं, डबल गती से हम उसका इलेक्रिफिकेशन करते हैं, उस पर सवाल करते हैं, लेकिन कॉंगर्स क मुसीबत है कि विकास के मुद्दों पर वो चुनाव नहीं लड़ पाते हैं विकास के मुद्दों के आधार पर जा नहीं सकते हैं इसलिए उनको हवा में से जूट चलाना होता है जिसके लिए सबूतों की जरूत नहीं होती है जूट बोलते रहो और जब इस प्रकार की बात तो भारती जनता पार्टी लोक्तंतर में जनता को जवाब दे हैं, हमें जनता को अपनी बात रखनी होती हैं, तो जहां जरूरत होती है वहाँ भी रखते हैं आप दुबारा ताकत में आते हैं पावर में आते हैं तो क्या हम ऐसे और एक्शन देख सकते हैं जैसे हाफिस सईद अभी भी हैं दौज इबराहिम और भी हैं पाकिस्तान में यह कुछ इने जीने नाम लेकर कि आप अपना समय बरबाद मत करिए देश के उपर जहां भी जिस अंतरिक्ष में हो भारत की सुरक्षा के लिए भारती जनलता पार्टी प्रतिवद्ध हैं भारत की सुरक्षा के लिए जो भी कदम उठाने पड़ेंगे वह हम उठाते रहे हैं आगे और जोर से उठाएंगे अपने देखा होगा चुनाओ का रगध्यन करेंगे तो पहले तीन चरण तक पिर मोदी को गाली देते थे तीसरे चरण के बाद जब उनकी जमिन खिसक गई तो उन्होंने EVM को गाली देना शुरू कर दिया अब दो चीजे वो करते हैं बन्थर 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 मोदी को गाली बन्थर EVM को गाली और बन्थर election commission को गाड़ी क्योंकि उनको पता है कि देश की जनता उनको आशिरवाद देने के लिए तयार नहीं है अग इस लिए जैसे कोई खिलाडि आूट हो जाता है तो empire को गाली देने के कोशिस करता है वेसे ही इन्होंने आब election commission को गाली देना शुरू किया है सर आपको लगता है कि कोई रिजनल पावर में आ सकती है आप इतनी जंगा घूम रहे हैं आप जनता को देख रहे हैं आपको क्या लगता है मैं प्रधान मत्री कारणाईट के दफ्तर में फिट हुआ बंध हुआ इंसान नहीं हूँ। मेरे पर शिकायत यही है कि मोदी पांचों साल केंपेंड मोड में ही रहें एक्चली लोगतंत्रे में जनता के बीच रहना मेरा दाईत्व होता है। पहले जो नहीं जाते थे उनको पुझोग भी क्यों नहीं जाते से, तो मैं पांचों साल जनता के बीच पे रहा हूँ, इन दिनों चुनाव को ले करके मैं जाता हूँ, मैं पूरे विश्वात से कहता हूँ, और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, हिंदुस्तान की जनता कह रही हैं, कि भारती जनता पार्टी पहल सारा प्रतिनी दित्व नहीं था या कम था वहां भी हम बढ़ेंगे एक प्रकार से हिंदुस्तान के हर कौने में कमल खिलने वाला है जितनी गालिया ज्यादा देंगे उतना कमल ज्यादा खिलेगा बहुत बहुत धन्यवार थैंक्यों